दोस्तों जब से केविन फैगी ने कहा कि एक्समेन और फैंटास्टिक फॉल जल्डी मार्वल सिनिमाटिक इनुवस में इंट्रिड्यूज होंगे सब अलग अपना अनमाल लगने रहे लेकिन एंट गेम में लेकिन अब लोगों कहें कि एंट गेम में वलवरीन दिखाई देगा वह भी पोस क्रेडिट सीन में अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि हुज यकमान अल्डी वलवरीन को रोल से रिटायर हो चुके है और उन्हें करने के लिए बहुत सारे अक्टर्स सामने आए जैसे रायन रेनोल्ड्स, रॉबर्ट डॉनी जूनियस और सेबिस्टन स्टैन लेकिन अभी हुँ जैक्मैन का कोई मूड नहीं दुबारा वुलवरीन का रोल करने का क्योंकि उनका अब सुपर हीरो के करेक्टर से हटके थेटर पर्फॉर्मस पर ज्यादा ध्यान है और जैसा कि हम सब जानते हैं कोई बिए अगर एक्टर सुपर हीरो का रोल प्ले करता है तो उसको कितना जादा अपने फिजीक को मिंटेन करना पड़ता है जिससे उसके परसनल लाइफ में भी थोड़ा स्ट्रेस आ जाता है तो वॉलवरीन का रोल प्ले करने वाले हुज जैकमन की भी अब काफी एज हो चुकी है तो वो भी अपने फैमिले को टाइम देना चाहते है और अगर उनको मौका मिला तो वो भले कैमियो कर दे उस पार्ट के लिए लेकिन वो लॉलवरीन नहीं बनेंगे और अब बात करते हैं रूमर की रूमर कहां सा ही तो जब गूगल पर आप लोग टाइप करेंगे हुज जैकमन बेस्ट फिल्म तो इसमें एवेंजस एंड गेम का भी नाम आता है अब आप लोग सोच रहेंगे एवेंजस एंड गेम कहां से हुज जैकमन की बेस्ट फिल्म हो गए तो मैं आपको बताना चाहता हूँ जैसे केविन फैगी ने कहा कि मार्वल सिनमाटिक उन्यूर्स में एक्समेन और फैंटस्टिक फोर भी आएंगे वह भी एक फेक न्यूस थी जिसके चलते गूगल पर एवेंडम मूवी की कास्टिंग में टॉम होलेंड भी आ गये थे इसे तरह सिल्वर सर्फर गेलेक्टर्स इन एवेंजस वगेरा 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 तो दोस्तों यह एक रूमर है जब तक कोई सेट्पिक लीक नहीं होती जब तक कुछ पर्टिकुलर एविडियंस नहीं बिलता कि हुज एकमेर एक्च्वल में वुलवरीन का रूल प्ले करेंगे एवेंजस एंड गेम के फोस्क्रेट सीन में कुछ नहीं कहा जा सकता तो दोस्तों आपके यह न्यूस कैसी लगी कमेंट करके मैं जुर